साथियों आज केमिकल मुक्त खेती नेचरल फार्मिंग सरकार की प्राफिक्ता है और मैं अभी दिल्ली की उन दो बेटियों को बढ़ाई देता हूं को उन्हों ने अपने दिल को जगजोर दिया धरती मा पुकार पुकार करके कह रहे इस बहुत उत्तम तरीके से नाटे मंचन के द्वारव उन्हों ने हमें जगाने का प्रयास किया है मैं तो चाहता हूँ हर कॉपरेटिव संस्ता इस प्रकार के एक टोली तयार करें जो टोली हर गाउं में इस प्रकार से मंचन करें लोगों को जगाएं हाल में ही एक बहुत बड़ी योजना पीएम प्रमान को स्विक्रुति दी गई है पीएम प्रणाम लक्षे यह कि जादा से जादा किसान केमिकल मुक्त खेती अपनाए इसके तहट वैकलपी खादों और गोनिक खाद के उत्पादन पर बल दिया जाएगा इससे मिट्टी भी सुरक्षित होगी और किसानों की लागत भी कम होगी इसमें सहकारिता से जुड़े संगठनों का योगदान बहुत एहम है मेरा सभी सहकारी संगठनों से अगर है किस अभियान के साथ जादा से जादा जुड़िये यह आपताय कर सकते हैं कि अपने जिल्यके पांच गाउं को किमीकल मुक्त खेती के लिए सत्र प्रतीशत हम करके रहेंगे 5 गाउं और उन 5 गाउं में किसी भी खेत में एक ग्राम भी केमिकल का प्रयोग नहीं होगा यह हम सुनिच्षित कर सकते हैं इसे पूरे जिले में इसको लेकर जागरुपता बढ़ेगी सबका प्रयास बढ़ेगा साथियों एक और मिशन है जो केमिकल मुक्त खेती और अतिरिक्त आय दोनों सुनुचित कर रहा है ये हैं गोबर धन योजना इसके तहर देश भर में वेस्ट से वेस्ट बनाने का काम किया जा रहा है गोबर से कचरे से बिजली और जैवी खात बनाने का ये बहुत बड़ा माध्यम बनता जा रहा है सरकार ऐसे प्रांच का एक बहुत बड़ा नेटवर का तैयार कर रही है देश में अने बड़ी बड़ी कंपनियों ने पचांस से जादा बायो गेस प्रांच तैयार किये हैं गोबर्धन प्रांच के लिए सहकारी समितियों को भी आगे आने की आवशक्ता है इसे पशु पालकों को तो लाब होगा ही जिन पशुओं को सडकों पर छोड़ दिया गया है उनका भी सदुप्योग हो पाएगा